Hello everyone, मैं विशुजीत सिंग, आप सभी का देह इनव प्रिस्वागत करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर में हम प्राचीन युनान में दासपर्था के बारे में पढ़ने वाले हैं दोस्तो ये जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपोर्डेंट है और अक्सर आपके एक्जाम में इस टॉपिक में से कोश्टन बन कर आते हैं किस तर से अर्थव्यस्ता को फल फुलने में मदद कर रहा था उत्पादन जो उत्पादन के अंदर में क्या रोल रहा था तासपर्था का उनका से समाज था समाज के अंदर में क्या रोल रहा है समाज का जो वर्गी करण किया गया वर्ग के अंदर में बाजन किया गया से topic मैंने लिया है तो अगर आप 5-6 साल के question paper का study करते हो ठीक है yearly question paper का study करोगे तो आप यह दिखोगे almost 7-8 बार यह question repeat हुआ आपके पूरे exam के अंदर में तो topic important हर बार घुमा फिरा के पूछा जाता है कि प्राचीन युनान में युनान के पढ़ने वाले किसी और वीडियो के अंदर में हम रोम के दासपर्था के बारे में भी चर्चा करेंगे वह भी एक important topic के तौर पे रहता है चलिए हम यह आप एक वीडियो को स्टार्ट करने से एक पहले एक रिक्वेस्ट रहे का आप सभी वीवर से कि अगर अभी आपने हमारे चनल को स्क्राइब नहीं कर रहा है रहा है और देरे दरे-दरे इंप्रूव करने कलते हैं ऑर आपके लिए विडियो बनाते है ठीके दूस Mehrगे अगर आपको इस वीडियो का प्रेशा को जोइन कर सकते हो जहां पर मैं डाल दो गावीडियो के लिंक्र प्राचीन यूनान में दासपर्था अब देखो अगर हम बात करते हैं कि दासपर्था भई इस तरह से चीज़े हैं दास के अंदर में क्या होता है कि एक व्यक्ति की पावर जो भी पावर है उसकी जो भी अधिकार हो खतम हो जाते हैं किसी और व्यक्ति के अधिनों कारे करता है और जिस व्यक्ति के अधिन कारे करता है उस व्यक्ति के पास ही सारे अधिकार होते हैं उसके यहां पर दासपरता की सदुरूहात हुई कोύ कहता है कि या त्शी तो नॉर्मली एक अंदाजसा लगा जाता है तो वहीं पे हम देखते है जब नीचली मिसर के अंदर में चुल में खुदा यहार तो वहां जो बी कबर मिले कबर उसे यही पता चलता है कि लीबियन जो लोग थे, लीबियन लोगों ने कहा किया, सेनाओं को, सेनाओं को, लीबियन लोगों के जो सेनाओं थी, ठीके, उन्होंने कभीलों को, जो कभीले छोटे-छोटे कभीले हुआ करते थे, जो अंगलों में जो रा करते थे, उनको दासों के रूप में वैवार क तो उनके साथ में, यह यहाँ पे देखा जाता है, कि एक्सअर यह यहें पे यह सुलवात हुआ, आठ बीचि के अंदर में, और जो दास प्रता जो था दास क्या करता है? कजो दास करता है? एक समाज का इस तरिकरण को दास आ गया ठीक है तो उसके वर्गी करण को दिखाता है उसके क्लासिफाइड को दिखाता है कि किस तर से उसका इस्तरी करण है किस तर से क्लासिफाइड किया गया है उसको भी यहाँ पर दिखाता है समाज के इस्तर को दिखाता है उसकी विश्रिस्ता को दिखाता है दास प पर पिरेड़ पे कहीं भी दास व्यस्था का अस्रित्व नजर नहीं आता है, उसका साक्षे उपलाब्द नहीं है. तो हम इए मानके चलते हैं कि उस समय पे कोई भी दास व्यस्था जैसी चीज़ें नहीं रही होंगी. यहाँ पे कोशिन यह भी बनता है कि दास विवस्था का आरंब कैसे हो तब यह दास बनते कैसे हैं अब क्या मैं पढ़ा रहा हूँ आपको मेरे क्या स्वाव पागल कुत्ते ने काटा है कि किसी को मैं बोलूँगा कि मैं तुमारा गुलाम बनूँगा तब उसके कारण से दास बनने की कारण बनता है या फिर उच्छे जनसंख्या हो बहुत जादा जनसंख्या बढ़ गई ठीके उसके कारण से भी दास बनता है अगर अभी आज की समय मान के चलते हैं पाकिस्तान का एक्जामपल लेते हैं तो पाकिस्तान के अंदर में क्या कि दीरे दीरे जनसंख्या बढ़ रही है, नौर्मल सी बात हर जेगा बढ़ रही है, भारत के अंदर में बढ़ रही है, ठीके दीरे दीरे जनसंख्या बढ़ने के साथ में उस तर से एकनॉमिक ग्रो नहीं कर रही है, उस तर से रूजगार लोगो को मिल रहा है ठीक है भारत की कंडिशन फिर भी पाकिस्तान से भी लाुग गोना बैटर है पर पाकिस्तान का ले लो होसे लंगा कल ले लो और भी बहुत सारे जो दचीन अफरीका के देषे हैं example लोग है तो वहां पे देखेगा तो वहां पर क्यांगे आप जनसं Standard वह बढ़ से अधा जा रहा है कम जगमें जादा लोग रहे जादा लौकरिया कम हैं लोगों के पास पैसे कम आर्थि अन्रगी आती जा रहे हैं तो देरे-देरे खांगा घुलाम पर चलन न, वो क्रिशी के अविस्कार के बाद हुआ, जैसी क्रिशी वेवस्था आरंब होता है, उसके बाद यह माना जाता है, ठीक है, क्रिशी वेवस्था के बाद में यह आरंब होता है, नौपाशान काल के दोरान में लगवाग 11,000 वर्स पुर्व, इसका मतलब यह मानन जब जिस time period पे आदी मानत है जिस time period पे जब वो क्या करता था संग्रहन करकर अपना खाना खारा था ठीक है अखेट करकर अपना खाना खारा था तो उस time period पे तो कहीं भी कोई साक्षे नहीं मिला दास परता का तो उस time period पे नहीं होगा फिर उसने सोचा कि अगर चलो उस time period प की दासपरता का ये कारण बनता है ठीक है तो उसको देखते हुए उन्हों ने सुझा कि यार अब किस condition में जाकर सबसे पहली बार दासपरता का बना होगा तूंनोंने देखा कि जब कृषी ववस्ता आरम होई होगी जब क्रिशी वेबस्ता आरम हुई जहां पे लोग एक जगा रुप कर खाना खाने लगे, रहने लगे, क्रिशी करने लगे, दिरे-दिरे आगे बढ़ने लगे, तो वहाँ पर से वो दिरे-दिरे दासपरता का स्टार्ट हुआ होगा, नॉर्मली अगर उस टाइम पिरेड को जाना जाता है, ठीक है, उन्होंने 900 इसा पुरूफ के लगबग में कई सारे किताबे लिखी, जिसके अंदर में दो महा कावियों का जिक्र किया जाता है, एक महा काविय का नाम है इलियड, ठीक है, दूसरे का नाम है ओडिस, ठीक है, इन किताबों के अंदर में भी दास प पार्टा ही सारे जो कंट्री है ठीक है आप उस देश के Angie में59Time । ठीक है सिक्षा के मामले में ठीक है किसी तरह कि करांती के मामले में सपार्टा ओ रोम हो गया इनको माना जाता थी ठीक है डास हो की यो संक्या थी वो 27 विर नागरिकों से पूरा अधिकार जो मतलब दासों के उपर में जो भी एक मतलब दासों के पार किस तर से क्या है वो पूरा राज्य के अधीन में होता था यह दिखा जाता है एक राज्य का समाज और राज्य का बहुत इंपोर्टेंट डॉल दासों को लेकर रहता था ठीक है यह दिखा गया प्लूटो ने अपनी जो कृतिक का अपनी प्लूटो ने किताब लिखी ठीक है प्लूटो को ने भाई तो फादर आफ दा पॉलिटिकल आरुस्तु और उनके गुरु चेले के तौर पे जाने जाते हैं प्लूटो ठीक है तो प्लूटो ने अपनी किताब लिखी जिसका नाम तो उसके अंदर में दासों के बारे में प्रमुक्ता से चर्चा किया जाती है, जिसके अंदर में आधार बना जाता है दासों को, ठीक है, वो कई सारे इतिहांसकार, उस रिपब्लिक का जो बुक लिखीती रिपब्लिक, ठीक है, प्लुटो ने, उसको आधार बनाकर, दासों लिखा कने लगे आथार बनाकर प्लूटो की ऊख को तुक्त को थीक है इस तरह किसे मांगा जाता है यहां पर यूनानी दासनिक आरश्टू ने भी दासों को नहीं, नहींब दासों को सौैमी, इन दासों को दोनों के लिए Hitkar माना, ठीक हो Hitkar के तरों पर अगे उसको बोलते हैं, तो अगर मैं आगे बात कर रही है तो नॉर्मल मैंने थोड़ा सा बेस बताया आपको आपके बुक से हटकर अब आपके बुक के अंदर में क्या चीज़े बूली गई है किस तरीके से आप दिखाया गया है फिक अगर आप बुक की बात करोगे तो युनानी सवयता की अर्थविस्ता में दासो का बहुत महत्यपूर रोल रहता है जो युनान की अर्थविस्ता जिस तरसे विकास कर रहे थे वहां पे दास बहुत important अप्ले कर रहे थे चाहे आप रोम की बात करो, ठीक है कहीं और की बात करो, तो वहां से काफी difference देखा जाता है। और दासों के अंदर में सरवपरतम महिलाओं को दास बनाने का परमान मिलता है। सबसे पहले महिलाओं को दास बनाया जाने लगा। Homer के जो महा काववे थे जो भी मैंने उपर में बताया Homer के महा काववे के अंदर में भी दासों के बारे में जिक्रिक किया गया और किन को दास बनाया जाता था सबसे ज़्यादा अगर दास बनाने की बात की जाए तो कोई भी लड़ाई जगड़ा उवा, कोई भी दो देसों के बीच में वहर हुआ अपसी, उसके अंदर में जो बंदी बनता था, जो युद के अंदर में बनते था, कैदी होते थे, उनको दास बनाया जाता था, अगर मालो किसी वैक्ती ने पैसा लिया, कर जा लिया, रिन लिया है और वो वापस नहीं कर पा रहा है तो उसको दास बनाया जाता था, तो इस तरह के परमान मिलते हैं और उन दासों को कहां पर उपयोग किया जाता था तो खनन कारे के लिए, हस्त सिल्प कारे के लिए, क्रिशी कारे के लिए और भी अन्ने जगहों पर उनका उपयोग किया जाता था दासों का सपाटा में जब पोलो सपाइस करके जो जगह थी तो जो भी वहां के लोग थे पूरी अबादीको ये उन्होंने दास बना दिया था थीक कि आस प्रता की शुरुआत की देखो है घुक्त जो नोरमेली आप पड़ और तो बहुत इंट्रस्टिंग है काईफी सारी चीजे आपको वहाँ पर विकास होते हुए दिखता है जो नए-ने संगठन नए-ने ग्रूप नए-ने आइडियास का इनोवेशन हुआ सपार्टा एथर्स वहीं से माना जाता है उरान रोमन से ही नॉरमली ठीक है तो सपार्टा के अंदर में भी दासपर्था बहुत तेजिसे से विकास करता है जहांपर पूरी पूरी अवादी को यहां पर देखा जाता है कि दास के तोर पर ट्रीट के आजाने लगा परकार की दासपरता की सुरुवात करते हैं जिसमें हेलोटी नाम का जाता है पूरे दासपरता को हेलोट्री के नाम से जाना जाता है और जो दास होते थे जिसके हेलोट्री के अंतरगत जो भी दास बनता था उसे हेलोट का जाता था ठीक है उन लोगों को हेलोट का जाता था तो उन दासों को हेलोट के नाम से जाना जाता था, हेलोट जो दास हुआ करते थे, इन पर स्पार्टा समुदाय का अधिकार होता था, जो भी स्पार्टा के लोग थे, उनका पूरा-पूरा अधिकार होता था, आगे आप इसमें बात करोगे दोस्तों, तो जो सपार्टा वा गर दो दास का पूरा दिकार जो राइट होते थे राजा दोरा परिवार के जरूरतों को हिसाब से दासों को दिया जाता था अगर किसी परिवार को दोडास की जरूरतों तो उसे दोडा सके जरूत है तो उसको तो जहाती है नहीं और कि है नगवेगति का व्यक्ति का पर ओभी तर से मेरा हैं, इस पर सारह मेरा अधिकार है, तो इस परकाल से देखा नहीं जाता था। हेलवड के पास कुछ अपने अधिकार भी थे, हेलवड अपना परिवार बसा सकते थे , उस साधी कर सकते थे और बच्चे भी पैदा कर सकते थे और कंडिशन यी होती कि जो बच्चे के मात्ता पिता होंगे उनकी जैसी ही इस्तिती वो भी गुलाम बनके रहेंगे वो भी दास बनकर रहेंगे ये माना जाता था विदवान मानते हैं कई सारे विदवान मानते हैं कि हेलोट दासपर्था एक मानवी रूप था अगर आप रोम की दासववस्ता को देखो गे न तो उसके बाद हेलोट की जो सपार्टा की दासववस्ता पढ़ लो या युनान की दासववस्ता पढ़ लो उसके रूप अंदर में माना गया कि यह जो सपार्टा की दासववस्ता था वो एक मानवी रूप हम्मुनिटी फे किस तरह से वह बैक्वर्ड था उसके बारे में हम अंदाजा लगाते हैं साथ साथ में दोस्तों यहां पर हम देखते हैं कि सपाटा में जो भी नीजी संपत्ति था उसका पुन रूप से विकास नहीं हो पाया क्योंकि वह दासों पर बहुत जादा फोकस कि यह लोग आगे ग विक्सित ने कर पारे नीजी संपत्ति सजीतर से गुरू ने कर पारे अर्थवस्ता पिछड़ा हुआ है तो जो कबीलाई जो चोटे-चोटे कबीले वाले लोग थे ना उसका सुरूप समाज के अंदर में देखा जाता है दासों का सुरूप जाधता देखने के लिए मिलत युनान के अनने भागों के अंदर में इसका प्रिचलन बहुत तेजी सबढ़ा हुआ अगर आप बात करोगे की निग्षा के सबढ़ा न की युनान के समाज और आरध व्रत्रों प्लेकर है उनकी विसरिश्था के तोर पर जानी गई यूनान के अंदर में कि जो दास पर था है वो तोर यूनान की विसरिश्था के तोर पर जाना गया दासों के लिए डाउं लोस दासों के लिए जो दास थे उनके लिए डाउं लोस सब्द का उप्योग किया जाने लगा ठीके डाउं लोस ठीके डाउं लोस सब्द का उप्योग किया जाने लगा दासों के लिए एथिस के दासों में दासों को संपत्ति मतलब जो एथिस के दा प्रचने और खरीदने का अधिकार उनके पास हुआ करता था अपनी मर्ची से बेच सकते तो उनके खरीज सकते थे यह भी देखा जाता है धातु द्वारा उत्पादन करने उत्पादन के अधार पर बढ़ोती रत्वस्ता में दासों को मजदूर लगाया जाने लगा देखो नॉर्मली जो दास थे उनका उप्योग क्या किया जाता था कि उत्पादन करने के लिए ठीक है कि किस प्रकार से उत्पादन हो अर्थवस्ता में किस तरह से बढ़ोती हो ठीक है अर्थवस्ता को ग्रो किस प्रकार से किया जाए मजदूर के तौर पर दासों को उप्योग क किया जान लगा किसके लिए तो उत्पादन के उत्पादन विवस्ता को बढ़ाने के लिए ठीक है उत्पादन विवस्ता को ग्रो करने के लिए यहां पर इसका उपयोग किया जान लगा दोस्तों पूरा टॉपिक था यहां पर दास विवस्ता के बारे में में अगर में एक त्यासकारों का क्या मानना था किस प्रकार से रहा वहाँ पर एक मैंने सोर्स के तौर पर कवी होमर का मैंने यहां पर एक्जामपल दिया जो 900 इसाद पुर्व में ठीके दो महा कावे लिखते हैं इलियड और ओडिस के नाम से जिसके अंदर में 200 का नैतिक पतन के बारे में वो लेक करते हो कि किस परकार का उनका अस्तित्रान नैतिक पतन किस परकार से हुआ उसके बारे में वो जिकर करते हैं उसके बाद हमें आप बात करते है Pluto के बारे में कि Pluto ने अपनी जो book थे, Republic, उसके अंदर में दासों के बारे में चर्चा करी, उन्होंने क्या बताया और उनके book को आधार बना कर कई सारे इतियास कारूने भी चर्चा करी, जिसमें walker, dining और स्याई बन करके इतियास कार आते हैं उसके बाद में ने ये भी बताया आपको कि युनान के जो दारसनीक थे आरस्तू उन्होंने दास और स्वामी के दोनों को एक दूसरे के लिए हितकर माना कि जो दास है और स्वामी है दास का वो दोनों एक दूसरे के लिए क्या है फ्रूटफुल है हितकर है ये मानकर चलते ह और जो प्लूटो होते हैं इसका ये गलत बात है ठीक है आगे आपके बुक के अकोडिंग में ने बताया आपको कि किस परकार से दास पर था का विकास हो महिलाओं को किस परकार से दास बनाए गया दासों का उप्योग कहां किया जाता था ठीक है दासों को क्या है लोट लास्ट में आप सबसे रेक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है समझ में आ रहा है तो आप लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों तक पहुंचाएं इस वीडियो के लिंक को जिससे वो भी इसका benefit उठा सके अगर आपक दीन शपत हैं ने मेवाब टेकर ममशनेक, अजय मोडिक व्यए सब्सक्राइब जसाएं अधा, है यह रोल देख्णाएं झाल झाल